नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. वृश्चिक राशि, saptahikRashifal 25 मई से 30 मई तक ये छः दिन आपके जीवन में क्या कुछ बदलाव लेकर आया है, आइए समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो आपके व्यापार, आपका करियर के बारे में जानते हैं। तो शॉर्टकट का रास्ता आप अपनाएँगे धन कमाने के लिए। आपको लगेगा कि फटाफट से कुछ ऐसे काम किए जाएँ जहाँ पर धन आ जाए। वैसे तो पच्चीस मई आपके लिए हालाँकि आपके साहस में वृद्धि कर रहा है, यहाँ पे लाभ होता दिखता है, क्योंकि बैंकिंग, फाइनेंसिंग, कांच की वस्तुएँ, ट्रेंडिंग जैसी चीज़ों के साथ सरकारी अनुबंध पर काम करने वाले लोगों को सफलता मिल सकती है। लेकिन इस समय दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो बीच में एक ऐसा स्थान समय भी आएगा सत्ताईस अट्ठाईस के करीब, जब आपके जीवन में थोड़ी सी वैचारिक अंतर्द्वंद रहेगा, जिसके कारण आप कुछ नया करने की बजाय जो कर रहे हैं उसी पर आगे बढ़ेंगे। अब बात करें अगर आपके धन की, तो इस सप्ताह आपके एक से ज़्यादा धन आने के स्रोत बनते हैं शुरुआत में, उम्मीद से कहीं ज़्यादा, और पूरे सप्ताह आकस्मिक रूप से लाभ होगा, लेकिन खर्च भी कराएगा। इस समय आप कोई काम नया शुरू करना चाहते हैं तो आप जोखिम लेने से नहीं घबराएँगे, और इस समय आपका कोई शत्रु होगा जो बाधा आपको पहुँचा सकता है, इस पर थोड़ा ध्यान दीजिए। हालाँकि आप दृढ़ संकल्प होकर आगे बढ़ेंगे। अगर बात करें आपके विद्यार्थियों की, तो पढ़ाई पर आपका फोकस है, खुद के प्रयास से आगे बढ़ेंगे और जहाँ ज़रूरत है वहाँ पर आप अन्य कामों को भी करते दिखते हैं। वैसे सप्ताह के मध्य में आपकी एकाग्रता घट सकती है पढ़ाई से, इसलिए फोकस बनाए रखें। और अंतिम चरण में अगर बात की जाए तो फिर से एक बार आपकी पढ़ाई पर ध्यान रहेगा। आपके स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य बेहतर है, लेकिन बीच में एक दो दिन आपका थोड़ा सा जैसे बदन दर्द, एसिडिटी की समस्या जैसी चीज़ें हो सकती है, तो फिर सप्ताह के अंत में चीज़ें फिर से बेहतर होगी और संतान प्राप्ति के लिए ये समय अच्छा है, योग बन रहे हैं। बात करें अगर तो देखिए शुरुआत में सप्ताह अच्छा है, अंत में भी अच्छा है, बीच के दो दिन थोड़ा सा गड़बड़ है, तो ऐसे में मन बेचैन रहेगा, आपका खर्च थोड़ा बढ़ेगा, आर्थिक तंगी परेशान कर सकती है, इसलिए धैर्यपूर्वक दो दिन को निकालिए और आखिरी दिनों में फिर से चीज़ें बेहतर हो रही है। तो यहाँ प्रारंभ में सफलता है, अंत में सफलता है, इसलिए पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ें और लक्ष्य को हासिल करने के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं और इसका पूर्ण फल भी आपको मिलेगा। आपके सीनियर का भी आपको सपोर्ट मिल रहा है।
अगर आपके लव लाइफ की बात करें तो आपके लव में लाइफ में सुधार है, बहुत अच्छा है शुरुआत में। और लेकिन अंतिम दो दिन थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, थोड़ी बेचैनी है। दाम्पत्य जीवन में भी एक दूसरे को समझेंगे। अभी तक जो स्वार्थ की भावनाएँ थी, जो आप बहुत कुछ आपके जीवन में लग रहा था जैसे आपको मिलकर भी नहीं मिल पा रहा है, वो चीज़ें अब यहाँ समाप्त होगी। तो कुल मिलाकर दो तीन बातों का ख्याल रखना है और ये सप्ताह आपके लिए ढेर सारी खुशियाँ लेकर आया है। खासकर अगर हम बात करें 25 मई की, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा और शारीरिक मानसिक रूप से हालांकि आप यहाँ पर थोड़ा सा अस्वस्थ महसूस कर सकते हैं। अपनी वाणी पर कंट्रोल रखिएगा। कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे मुसीबत बढ़े और पानी से थोड़ा दूर रहें। खर्च आज के दिन आप थोड़ा ज़्यादा करेंगे। वैसे कुल मिलाकर दिन अच्छा है, समय का फ़ायदा आपको उठाना चाहिए। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, धन्यवाद।